नेक्स्ट क्वेश्चन 2015 का सवाल है। क्वेश्चन से the coefficient of performance of a refrigerator is 5 if the temperature inside freezer is minus twenty degree centigrade. सवाल है temperature of the surrounding to which it rejects the heat is, और हमारे ऑप्शन है 11 डिग्री सेंटीग्रेड, 21, 31 या फिर 41। ये हमें डिग्री सेंटीग्रेड में uh, बताना है। नाउ यहाँ पे अपने को बात पता है कि जो अपना कोएफिशिएंट ऑफ, uh, जो अपना यहाँ पे दिया हुआ है कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, उस बीटा को हम लिखते हैं this is equal to Q two divided by Q one minus Q two, और इसी को हम टेम्परेचर की टर्म में लिखते हैं T two divided by T one minus T two, right. और टेम्परेचर यहाँ पे हम लेंगे केल्विन में। यहाँ अपने को बीटा की वैल्यू दी हुई है 5, this will be equal to T two, T two अपने को दिया हुआ माइनस ट्वेंटी, सो ये हो जाएगा minus twenty plus two seventy three divided by T one, इसकी वैल्यू हमें बतानी है कितना होएगा, minus T two, T two जो है वो फिर ये टी टू आ गया, ये हो जाएगा minus twenty plus two seventy three, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। सो, ये अपना लेफ्ट हैंड साइड 5 है, ऊपर ये बना 253 और डिवाइडेड बाय टी वन। अच्छा टी वन अभी केल्विन में है, इसको सेंटीग्रेड में बाद में कन्वर्ट करेंगे हम। आ, ये आ गया प्लस ट्वेंटी माइनस टू सेवेंटी थ्री, और अगेन इसको यहाँ पे हम लिख सकते हैं minus two fifty three. Again componendo dividendo आता है, बहुत बढ़िया, नहीं आता तो इसको यहाँ मल्टीप्लाई करें और हाँ, वो कर, तो ये वैल्यू आएगी फाइव टी वन माइनस हुआ है आपका five multiplied by two fifty three is equal to ये हो गया टू फिफ्टी थ्री, और इसको चले जाएंगे तो ये सिक्स इंटू टू ये इसमें इधर ऐड हो जाएगा। सो टी वन की जो वैल्यू हो गई वो इसको ऐड करेंगे, टू फिफ्टी थ्री कॉमन लेंगे तो six multiplied by two fifty three divided by five, ये वैल्यू आएगी आपकी केल्विन में। इसको एक बार जब हम सॉल्व करेंगे तो टी वन की जो अपनी वैल्यू हो जाएगी आ, वो बन जाएगी, इसको सिक्स बाय फाइव अपने को करना होएगा। ऑलराइट, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आती है, आ, ये लगभग आ जाएगा तीन सौ तीन दशमलव छः केल्विन। सो 303.6 केल्विन इसकी वैल्यू आएगी। अगेन इसे हमें डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना है बिकॉज चार ऑप्शन डिग्री सेंटीग्रेड में है। सो अपने टी वन की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी 303.6 माइनस टू सेवेंटी थ्री, यानी कि 30.6 ये वैल्यू आ जाएगी। और चार ऑप्शन देखें तो क्लोजेस्ट इसका 31 है। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number C 31 degree centigrade would be the right answer.